गेहूँ का सीज़न अभी आने वाला है और लगभग एक माह बाद जो है अक्टूबर के अंतिम के बाद जो हम लोग गेहूँ के लिए बुआई वगैरह की खेत की तैयारी हम लोग चालू कर देते हैं। तो हम लोग जो है हमारा जो चैनल Kheti ki Pathshala है वो गेहूँ के लिए एक सीरीज़ लाने वाली है, जिसमें से गेहूँ की खेत की तैयारी से लेके बिजाई से लेके खाद प्रबंधक, पानी प्रबंधक से लेके छोटी छोटी जितने भी उसके न्यूट्रिशंस मैनेजमेंट से लेके सारी भी बातें जो रहती हैं उसके हम लोग एक सीरीज़ बनाने वाले हैं, जिसमें से आज का जो वीडियो है वो पहला पार्ट है। मेरा आपसे निवेदन है कि अगर आप गेहूं की खेती करते हैं या फिर करने वाले हैं तो ये वाले चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल में घंटी को प्रेस कर लीजिए रहेगा, क्योंकि गेहूं से संबंधित हमारा जो सीरीज़ आने वाली है उसका अगर आप फॉलो करते हैं तो निश्चित तौर पे आपके उत्पादन पे जो है काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला है। आज का जो पहला वाला वीडियो है जिसमें आज हम लोग बात करने वाले हैं कि मिट्टी तथा मिट्टी की किस तरीके से हम लोग तैयारी करें गेहूँ की फसल के लिए। भारत एक कृषि प्रधान देश है जिसमें से जो है अक्सर धान के बाद गेहूं या फिर सोयाबीन के बाद गेहूं, मुख्य खासकर मध्य जो भारत की बात करें तो सोयाबीन के बाद जो है अक्सर गेहूं की फसल ली जाती है, लेकिन कुछ भाग ऐसे हैं जैसे पंजाब साइड की मैं बात करूं तो उधर धान के बाद जो है गेहूं की फसल ली जाती है। देखिए गेहूं के लिए जो मिट्टी होती है उसका पीएच मान जो है 6.4 लगभग काफ़ी बेस्ट होता है। अगर मैं सिंपल भाषा में कहूँ तो मिट्टी के लिए हल्की सी जो अम्लीय मिट्टी रहती है, अम्लीय मिट्टी मतलब गेहूँ के लिए काफ़ी अच्छा होता है, लेकिन ज़्यादा नहीं, मतलब जैसे सात एक नॉर्मल मिट्टी होता है आपको पता है, तो 6.4 या फिर 6 से लेकर 7 के बीच अगर आप मिट्टी है, आपकी जो मिट्टी का पीएच है, तो निश्चित तौर पे आपको काफ़ी अच्छा उत्पादन प्राप्त होगा। लेकिन अगर आपकी मिट्टी का पीएच मान ज़्यादा है या फिर कम है तो आप उसको जो है मतलब सल्फर या फिर चूने की मात्रा डाल के उसको मेंटेन करना है आपको। अगर आपकी मिट्टी का पीएच मान ज़्यादा है तो आपको उसमें सल्फर डालना है और पीएच मान कम है तो आप उसको उसमें चूना आपको डाल के उसको मतलब छः से सात के बीच में आपको मेंटेन करना रहता है। दूसरी बात आती है कि अगर हम लोग सोयाबीन के बाद गेहूं लेते हैं तो कोई विशेष दिक्कत नहीं होती है खेत को तैयारी करने में, लेकिन अगर हम लोग जो है धान के बाद अगर हम गेहूं की फसल लेते हैं तो उसमें हमको थोड़ी सी मैनेजमेंट करने की ज़रूरत पड़ती है। देखिए क्या होता है कि धान की जब हम रोपाई करते हैं पूरे खेत में तो उस अवस्था में जो मिट्टी रहती है पूरी तरीके से वो मतलब हम लोग उसको केचबिल के माध्यम से उसको जो है पूरा एकदम चिक्खल करते हैं। चिक्खल करने के बाद जो है उसमें हम लोग धान की रोपाई करते हैं। इससे होता है कि मिट्टी थोड़ा सा हार्ड हो जाता है आफ्टर धान कटाई के बाद। तो ऐसी अवस्था में आपको जो है सबसे पहले जो है मिट्टी को पलटने वाले हल से आपको जुताई करना है। उसके बाद डिस्क हैरो से दो बार आपको जुताई करके मिट्टी को पूरी तरीके से भुरभुरी बनाकर जो है आपको गेहूं की बुआई करना उचित होता है। डिस्क हैरो का अगर आप प्रयोग करते हैं तो जो धान की छोटे छोटे ठूठ होती है वो छोटे छोटे टुकड़ों में कट जाते हैं और इसको जो है शीघ्र सड़ने में आसानी होती है। एक चीज़ और आप ध्यान रखिए, जब भी अगर आपकी गेहूं की, की मतलब धान के बाद आप गेहूं लगाते हैं और उसमें गेहूं मतलब जो धान की ठूठ के साथ साथ छोटे मोटे पलारी एसएमएस माध्यम से भी जैसे आप धान कटाते हैं तो अगर उसके छोटे छोटे भूसे जो होती हैं उसको अगर आप खेत में मिलाने वाले हैं तो आपको जो है 15 से 20 केजी नाइट्रोजन या फिर यूरिया को जो है आपको प्रति हेक्टेयर के हिसाब से खेत जुताई के समय दे देना रहता है।
आपको सी और एन का रेशियो पता है कार्बन और नाइट्रोजन का। कार्बन को सड़ाने के लिए नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है। तो जो धान के जो ठूठ होते हैं, पलारी के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, जो कार्बन को पूरी तरीके से अगर हम लोग नहीं सड़ाते हैं तो गेहूँ की एक तो जर्मिनेशन में थोड़ी परेशानी आती है, या फिर अगर गेहूँ जर्मिनेट हो भी जाता है तो अच्छा से जड़ नहीं पकड़ पाता है और आप देखें गेहूँ पीला पीला दिखाई देता है। तो इसीलिए कई कई न किसान ऐसे हैं जो इसीलिए पलारी को जला देते हैं। तो आपको पलारी को जलाना नहीं है, अगर आप पलारी नहीं भी जलाते हैं और इस तरीके से आप मैनेजमेंट करते हैं तो आपके जो है मतलब पलारी कोई आपके गेहूं को नुकसान नहीं करेगा। तो जब भी इस तरीके से अगर आप जो खेत की तैयारी करते हैं धान के बाद तो जो है आपको 15 से 20 केजी यूरिया पर हेक्टेयर के हिसाब से जो है खेत तैयारी करते समय आपको डाल देना है, हल्का सा नमी बना के रखना है। इससे जो है जो कार्बन है उसको गलने में आसानी होती है। ट्रैक्टर चलित रोटावेटर द्वारा एक ही जुताई करके जो है खेत को पूरी तरीके से हम लोग तैयार कर सकते हैं। तो इतनी चीज़ को जो है आपको आफ्टर धान कटाई के बाद आपको तैयार करना है। इसके बाद वाले वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि डिफरेंट टाइप से वैरायटी मतलब किस किस विधि से हम लोग गेहूं के मतलब फसल को लें, विधि कई ठो होते हैं गेहूं की क्रॉप की, अलग अलग क्षेत्र के अलग अलग विधि के बारे में बात करेंगे, सिंचाई के तरीका के साथ साथ न्यूट्रिशन आदि का कंटिन्यू जो है अभी वीडियो आने वाली है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिलहाल आज के जो पार्ट में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करिए, और भी इससे इससे संबंधित कुछ भी सवाल रहते हैं तो भी नीचे कमेंट करिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो फिलहाल वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।